गुद मॉर्णिंग स्टुडेंट्स आज आठ की क्लास है आठ की क्लास में हम निकल वाटर मैलन जो किया था आज हम वाटर मैलन में कलर फील्स करेंगे कैसा होता है हमारा वाटर मैलन टर्बूज ग्रीन कलर का तो हम इसमें ग्रीन कलर की कर देते हैं पूरे में ही ग्रीन विल्कुल दीरे दीरे कि पूरे में हमने क्रीन करना है तो हम नीट एंड ग्लेन यह की सिक्वेंस में अपने वाटर मैलन में आज आज़ेंगे क्रीन कलर कर देते हैं आई होप आपने कल इसको नीट एंड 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 ट्रो किया होगा और आज की क्लास में हम नीट एंड एंड नीट एंड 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 कलर स्वीर करेंगे हमने क्या किया है पहले आउटलाइन की है इसके साथ ग्रीन स्केच के साथ जो हमने डोट से वह भी ग्रीन स्केच के साथ ही ट्रो कर दिये यानिकी फिर बाद में उनकी आउटलाइन कर देंगे अगर देखो मैंने यहां से स्टार्ट केता है तो मैंने ऐसे ही सारे कलर प्लिक है यानिकी अपने हैंड को एक ही सिक्वेंस में रखा है को एक इड़ प्लिक है प्रष्च बेच्ट लेड़े रेड़े को जाए को कम्प्लीट हो गया पट हम इसको फिनिशिंग देंगे यहां से दुबारा से कलर करना स्टार्ट किया फिनिशिंग क्यों दे रहे हैं जहां हमारा वाइट एयरीया रहाए गया होगा शीट पर वह हमारा कवर हो जाएगा कॉलर के साथ देखो पहले हमने सरकल से वाटर मैलन रोक किया था हमने sketch pen के साथ इसको outlaying की है जो हमारे छोटे छोटे डोट्स थे वो हमने green sketch pen के साथ fill कर दिये थे और इसमें फिर हमने dark green color किया है crayon color आप कोच्छे से समझ में आए होगो कि कैसे कलर फिल हुए हैं थेंक्यू एंड है वनाइस टेइग अ